Hi everyone, welcome to cooking with Benazir. अस्सलामुअलैकुम। आज हम nahari बनाएंगे, बिल्कुल घर के मसालों से परफेक्ट nahari बना करके तैयार करेंगे। सबसे पहले हमने प्रेशर कुकर लेकर उसमें ऑयल गरम करने के लिए रख दिया है। हमने यहाँ पर पौना कप तेल यूज़ किया है, यानी कि तीन चौथाई कप तेल। Nahari में तेल थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल होता है, आप चाहें तो कम भी यूज़ कर सकते हैं। तेल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा, हम इसमें गोश्त डाल देंगे। ये गोश्त एक किलो के करीब है। यहाँ पर हमने बोंग का गोश्त लिया है, जिसे हम अदले का गोश्त भी कहते हैं। हमने mutton के बड़े-बड़े पीसेस करवाए हैं, साथ में हमने नल्ली भी यूज़ की है, इससे इसका फ्लेवर और टेस्ट अच्छा आएगा। हम तीन टेबलस्पून भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल देंगे इसमें। घर पर किस तरह से परफेक्ट अदरक लहसुन का मसाला बनाया जाता है, इसका वीडियो भी हमने अपलोड किया है, आप ज़रूर देखें। दो टीस्पून नमक। फ्लेम को हाई करके गोश्त को चार से पाँच मिनट अच्छी तरह फ्राई करना है। अच्छी तरह से गोश्त का कलर चेंज हो जाएगा तब तक। काफ़ी सारे व्यूअर्स ने हमसे रिक्वेस्ट की है कि हम nahari की रेसिपी अपलोड करें, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों से nahari परफेक्ट तरीके से नहीं बनती। हम आज आपके साथ डिटेल रेसिपी शेयर करेंगे, जिसमें हम आपको कुछ टिप्स भी देंगे, जिससे इंशाल्लाह आपकी भी nahari बहुत अच्छी और ऑथेंटिक बनकर तैयार होगी। फ्लेम को हाई करके हमने चलाते हुए पाँच से छः मिनट अच्छी तरह फ्राई किया है mutton को। सबसे पहली टिप ये है कि आपको यहाँ पर mutton को अदरक लहसुन के साथ बहुत अच्छी तरह फ्राई करना है, फ्लेम हाई करके, ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन ख़त्म हो जाए और अच्छी सी खुशबू आने लगे। हमने फ्लेम को अभी लो किया है। हम यहाँ पर nahari मसाला डालेंगे जो हमने घर पर बनाया है। इसका वीडियो भी हमने अपलोड किया है। आप रेडीमेड nahari मसाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घर का nahari मसाला टेस्टी होता है वो एक तरफ, और दूसरी तरफ हम मिलावटों से बच जाते हैं और घर पर ही बहुत आसान तरीके से ये बन सकता है। हम एक किलो mutton यूज़ कर रहे हैं तो ये जो मसाला है हमें चार टेबलस्पून यूज़ करना है। तीन टेबलस्पून अभी यूज़ करेंगे और एक टेबलस्पून बाद में। हम आपको बताएंगे इसे बाद में कभी यूज़ करना है। अच्छी तरह से मिक्स करना है हमें। मसाला डालने के बाद फ्लेम को लो कर दें। अच्छी तरह से हमने इसे मिलाया है। हम इसमें थोड़ा कश्मीरी मिर्ची पाउडर भी डालेंगे ताकि इसमें एक अच्छा सा कलर आए।
हाफ टेबलस्पून कश्मीरी मिर्ची पाउडर डालेंगे। मसाला डालने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मसाले को भूनें, वरना मसाला जल जाएगा और आपकी nahari का कलर ब्लैक हो जाएगा। हम ब्लैक nahari का कलर नहीं चाहते। अगर आप थोड़ा थोड़ा पानी डालकर चलाते हुए भून रहे हैं तो फ्लेम को हाई कर सकते हैं। हमें कम से कम तीन से चार मिनट इसी तरह भूनते रहना है। अच्छी तरह से हमने mutton को भून लिया है। हम इसमें एक लीटर पानी डालेंगे। अच्छी तरह से चला लेंगे। आप प्रॉपर तरीके से अगर सारी टिप्स को फॉलो करेंगे तो आपकी भी nahari बहुत अच्छी बनकर तैयार होगी। सबसे पहले तो आपने मसाला बनाकर तैयार करना है, क्योंकि एक बार आपने ये मसाला बनाया तो ये मसाला तीन से चार महीनों तक आराम से चल सकता है। और अगर आप मसाले में थोड़ा नमक डाल के रखेंगे तो छः महीनों तक भी मसाला ख़राब नहीं होगा। एक लीटर पानी डालने के बाद हमने अच्छी तरह से इसे मिलाया है। अब तक हमने दो टिप्स शेयर की है। एक तो अदरक लहसुन डालकर आप mutton को अच्छी तरह भुनें और दूसरा, जब आप इसमें nahari का मसाला डालें तो इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे भुनें। बगैर पानी के इसे ना भुनें वरना मसाला जल जाएगा और nahari का कलर डार्क हो जाएगा। ये दोनों टिप्स को आप ध्यान से फॉलो करें। एक लीटर पानी डालने के बाद हम प्रेशर कुकर का लिड बंद करेंगे। प्रेशर कुकर का लिड बंद करके हम पहले एक विसल तक इसे हाई फ्लेम पर पकाएंगे। बाद में फ्लेम को लो करेंगे और कम से कम पंद्रह मिनट लो फ्लेम पर इसे पकने देंगे। Nahari का जो गोश्त है वो अच्छी तरह टेंडर होना, गलना बहुत ज़रूरी है, तभी nahari का टेस्ट बिल्कुल ऑथेंटिक और परफेक्ट आएगा। तो आप नॉर्मली जिस तरह गोश्त पकाते हैं उससे थोड़ी ज़्यादा देर पकाएं। हमने mutton को गलने के लिए रख दिया है, तब तक हम आटा भून करके तैयार करेंगे। एक कढ़ाई में हम तीन चौथाई कप आटा ले लेंगे। यहाँ हमने गेहूं का आटा यूज़ किया है। आप चाहें तो मैदा यूज़ कर सकते हैं, मैदे को भूनने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो बेसन यूज़ कर लें। बेसन को भी बिल्कुल इसी तरह से भून लेना है। आटे को इस तरह भूनने से इसका कच्चापन ख़त्म हो जाएगा और nahari का टेस्ट अच्छा आएगा। ध्यान रखना है ये बहुत जल्दी ब्राउन हो जाता है, हमें चलाते हुए कंटिन्यूस इसे चार से पाँच मिनट भूनना है। आटा ठंडा हो चुका है, हम इसमें पानी डालकर इसकी एक स्लरी बना लेंगे। इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे, इसमें बिल्कुल लम्स और गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। हमने इसमें तकरीबन एक कप पानी ऐड किया होगा, 250 एम एल। अच्छी तरह से एक लम्प फ्री स्लरी बनाकर हम तैयार रखेंगे। 15 से 20 मिनट तक हमने अच्छी तरह से mutton को गलाया और बाद में 10 मिनट के लिए ऐसे ही रहने दिया था ताकि इसका तमाम प्रेशर रिलीज़ हो जाए। हम अब mutton को चेक करेंगे ये गल गया है कि नहीं।
माशाअल्लाह बहुत अच्छी तरीके से mutton गल गया है। बस ऐसा ही गला हुआ mutton चाहिए हमें। इसकी सरफेस पर जो ऑयल फ्लोट हो रहा है ये हमें निकाल लेना है, क्योंकि जब हम इसमें आटा डालेंगे तो nahari में तेल बिल्कुल नज़र नहीं आएगा, इसीलिए हमें ये ऑयल को निकाल लेना है। ये बहुत ज़रूरी है। हम ध्यान से ऑयल को निकाल लेंगे। इस तरह से हमने काफ़ी सारा तेल अलग निकाल लिया है। आप इसे ज़रूर अलग निकाल कर रख दें। हम इसके अगले स्टेप पर जाएंगे। हम इसे एक ब्रॉड बर्तन में डाल देंगे ताकि हम आपको आगे आसानी से बनाकर बताएं। हमने एक अलग बर्तन में nahari को निकाल लिया है और इसे बॉईल होने के लिए रख दिया है। जब ये इस तरह से बॉईल होने लगेगा हम इसमें आटे और पानी की स्लरी डाल देंगे। ध्यान रहे, डालने के पहले एक बार इसे अच्छी तरह से ज़रूर मिला लें। फ्लेम को हम लो रख के ही डालेंगे, लेकिन हाँ, जब ये बॉईल हो जाए कम्प्लीटली उसके बाद डालेंगे, उसके पहले नहीं। आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ गया है। इस तरह से डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। थोड़ा-थोड़ा डालते रहेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी को भी चेक करते रहेंगे। हमने इसमें तमाम आटे की स्लरी डाल दी है। तीन चौथाई कप बिल्कुल परफेक्ट होता है इतनी nahari के लिए। वैसे ये थिकनेस इसकी आपके ऊपर भी डिपेंड होती है। अगर आप ज़्यादा गाढ़ा चाहें तो गाढ़ा रखें, वरना पतला रखें, कम स्लरी डालें। इसमें स्लरी डाल के मिक्स करते रहें और देखते रहें आपको किस तरह की कंसिस्टेंसी पसंद है, बस उतनी हद तक डालें। हमने एक टेबलस्पून मसाला बचा कर रखा था। हमने स्टार्ट में आपसे कहा था कि इसमें चार टेबलस्पून डाला जाता है, लेकिन हमने तीन टेबलस्पून ही डाला था। वो एक टेबलस्पून हम ये पॉइंट पे डालेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और फिर फ्लेम को लो करके इसे आधा कवर करेंगे और 10 मिनट इसी तरह पकने देंगे। बाद में हम इसके तड़के की तैयारी करेंगे। एक कढ़ाई में हम तकरीबन दो टेबलस्पून प्योर घी डाल देंगे। घी गर्म हो चुका है। हम इसमें एक छोटी प्याज डालेंगे स्लाइस करके। प्याज को हम अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने देंगे। अच्छी तरह से प्याज ब्राउन हो चुकी है। हम ये पॉइंट पे फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें एक टीस्पून कश्मीरी मिर्ची पाउडर डाल देंगे। एक टीस्पून भरकर ऐड करना है हमें, ध्यान रहे फ्लेम को हमने बंद कर दिया है। अच्छी तरह से मिलाएंगे और इसे nahari पर पोर कर देंगे। हमारी nihari को भी पकते आठ से दस मिनट हो चुके हैं। हम आपको बताएंगे आप इसे किस तरह से सर्व करें। बस अच्छी तरह से इसे इस तरह स्प्रेड करेंगे और फ्लेम को बंद कर देंगे। गर्मा गर्म nahari बिल्कुल तैयार है।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी? अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।